हेलो दोस्तों, welcome to SafaltaMantra। दोस्तों, आज सुबह की क्लास में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज की क्लास में हम लोग कवर करने वाले हैं पर्यावरण अध्ययन यानी कि ईवीएस का एक प्रैक्टिस सेट, जिसमें आपको बिल्कुल नए सिलेक्टेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का सेट मिलेगा और ये आपके बिल्कुल नए पैटर्न पर आधारित इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे। तो कम से कम समय में सभी क्वेश्चंस को देखिएगा, समझिएगा और आंसर करिएगा। देखते हैं कितने क्वेश्चन आपके सही हो पाते हैं और जहां आपको दिक्कत लगे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप लोग पूछ सकते हैं, आंसर जरूर करिएगा। इसके साथ ही साथ दोस्तों, सबसे पहले आपको कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ हैं करंट अफेयर से संबंधित, उन पर चर्चा कर लेते हैं। तो आज इकतीस अक्टूबर है और सरदार पटेल जी का जन्म दिवस है, जिसे कि राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में मनाया जा रहा है। तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद कर लीजिएगा। इकतीस अक्टूबर को राष्ट्रीय एकता दिवस मनाया जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है। और ये किसके जन्म दिवस पर? लौह पुरुष सरदार वल्लभ भाई पटेल जी के जन्म दिवस पर मनाया जाता है। हम सभी उनको नमन करते हैं। इसका दूसरा एक और क्वेश्चन है दोस्तों कि आज रात से दो केंद्र शासित राज्य नए बन रहे हैं, जिसमें कि पहला जम्मू कश्मीर है और इसका दूसरा राज्य की बात करें तो लद्दाख है। ये दो केंद्र शासित राज्य आज रात को यानी कि कल से एक नवंबर से स्टार्ट हो जाएंगे। आज ये केंद्र शासित राज्य के रूप में आधिकारिक रूप पर इनकी घोषणा कर दी जाएगी। ये दोनों बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, याद कर लीजिएगा। तो दोस्तों दोनों क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण हैं, याद करना मत भूलिएगा। अब देखते हैं पहले क्वेश्चन से, बहुत बिल्कुल नए क्वेश्चन हैं और पूछे जा सकते हैं। पहला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में लोक अदालतों की शुरुआत कब की गई? उन्नीस सौ सतहत्तर में, उन्नीस सौ सत्तासी में, नवासी में या फिर चौहत्तर में? पहला क्वेश्चन है और इसका आपका बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। उन्नीस सौ सत्तासी में उत्तर प्रदेश में लोक अदालत, जो कि तेजी से मुकदमों को निपटाने के लिए, लोक जनता की समस्याओं को सुनने के लिए अदालतें चलाई जाती हैं, उनकी शुरुआत उन्नीस सौ सत्तासी में की गई। अगला क्वेश्चन है, वर्ष दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश के तीन अधिकतम जनसंख्या वाले नगरों का सही क्रम बताइए। यानी कि ऐसा क्रम जिसमें कि सबसे पहले अधिक, फिर उससे कम और फिर उसके बाद तीसरे नंबर के उत्तर प्रदेश के तीन जो शहर हैं जहां की जनसंख्या सबसे अधिक है उनका सही क्रम क्या है? लखनऊ, कानपुर, गाजियाबाद, लखनऊ, आगरा, कानपुर, कानपुर, लखनऊ, गाजियाबाद या फिर Kanpur, Varanasi, Agra. Second number question और इसका दोस्तों देखिए ए नंबर ऑप्शन है लखनऊ, कानपुर और गाजियाबाद। ये बिल्कुल सही क्रम है उत्तर प्रदेश के तीन सर्वाधिक जनसंख्या वाले नगर जो हैं उनका। आगे बढ़ते हैं थर्ड नंबर क्वेश्चन पर, विश्व में तंबाकू का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? यहाँ यानी कि जहाँ पर तंबाकू सबसे अधिक उत्पादित की जाती है, भारत, चीन, संयुक्त राष्ट्र अमेरिका या फिर केंद्र स्वतंत्र राज्य समूह। जल्दी से बताइएगा। थर्ड नंबर क्वेश्चन है, इसका आपका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? तो बी नंबर ऑप्शन दोस्तों चीन।
चाइना जो है ये तंबाकू के उत्पादन का सबसे बड़ा उत्पादक देश माना जाता है। इसका आपका सेकंड नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, याद कर लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं फोर्थ नंबर क्वेश्चन पर, डूरंड रेखा किन देशों की संयुक्त सीमा है? यानी कि डूरंड रेखा किन दो देशों को आपस में बांटती है? भारत, चीन, चीन और अफगानिस्तान, भारत और तिब्बत, पाकिस्तान और अफगानिस्तान। तो दोस्तों फोर्थ नंबर क्वेश्चन का आपका देखिए जल्दी से डी नंबर ऑप्शन है पाकिस्तान और अफगानिस्तान। इन दो देशों को अलग करने वाली रेखा को डूरंड रेखा के नाम से जाना जाता है। और रेखा पर आधारित दोस्तों एक क्वेश्चन जरूर पूछा जाएगा हंड्रेड परसेंट, चाहे आपका यूपी टेट हो या सुपर टेट हो। और मेनली इन्हीं के आप लोगों को बिल्कुल सिलेक्टेड क्वेश्चंस के आधार पर तैयारी कराई जा रही है। तो इसका आपका डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला फाइव नंबर क्वेश्चन है, किस दिन पृथ्वी सूर्य से सर्वाधिक दूरी पर यानी कि एपीहीलियन हीलियन होती है? एपहीलियन कहलाता है जब पृथ्वी सूर्य से सबसे अधिक दूरी पर होती है। तो ये 21 जून, 3 जनवरी, 4 जुलाई या फिर आ, कह सकते हैं 23 सितंबर। इसका आपका कौन सा ऑप्शन सही होगा? इसे हम लोग उपसौर के नाम से भी जानते हैं। मैंने आपको बताया था अपसौर और उपसौर, अपसौर कहते हैं या उपसौर, ये आप लोग बताइएगा। तो पृथ्वी सूर्य से सर्वाधिक दूरी पर होती है, तो ये किस डेट को होती है? क्या इसका सही ऑप्शन हो जाएगा? देखिए जल्दी से, 4 जुलाई को सर्वाधिक दूरी पर होती है, याद कर लीजिएगा। अगला, भारत के अंतिम वायसराय कौन थे? Lord Wavell, Lord Mountbatten, C Rajagopalachari या फिर आचार्य कृपलानी। देखिए क्वेश्चन तो सभी लोगों को मालूम होगा, इसका आंसर सबको मालूम होगा, लेकिन बहुत से लोग कंफ्यूज हो जाते हैं और गलत करके चले आते हैं। ऐसा आपका सुपर टेट में एक क्वेश्चन पिछली बार भी आया था कि जो संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे, तो उसमें भी काफ़ी अभी भी करेक्शन नहीं हो पाया है। तो इसी प्रकार के क्वेश्चन, इसका आपका सी नंबर ऑप्शन है, सी राजगोपालाचार्य। अंतिम वायसराय पूछा गया, ये तो नहीं कहा गया कि विदेशी कौन थे या भारतीय कौन थे, तो अंतिम वायसराय जो सबसे लास्ट में बने और सबसे लास्ट में राजगोपालाचार्य जी ही बने थे, सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला है, भारत में ग्रैंड ट्रंक रोड किसने बनवाया था, जिसे कि जीटी रोड के नाम से जाना जाता है, और इसका निर्माण किसने? अकबर ने, जहांगीर ने, इल्तुतमिश ने या फिर शेर शाह सूरी ने। तो दोस्तों सेवन नंबर क्वेश्चन है और इसका आप लोग डी नंबर ऑप्शन को याद कर लीजिएगा। शेर शाह सूरी ने जीटी रोड का निर्माण कराया था, ग्रैंड ट्रंक ट्रंक रोड का निर्माण कराया था, याद कर लीजिएगा। अगला एट्थ नंबर क्वेश्चन है, डाक टिकट में दिखाई देने वाली भारतीय महिला कौन थी? प्रथम भारतीय महिला, यानी कि डाक टिकट में सबसे पहले किस भारतीय महिला का चित्र लगा था, कौन थी? इंदिरा गांधी, सरोजनी नायडू, मीराबाई या फिर रानी लक्ष्मीबाई। एट्थ नंबर क्वेश्चन है, जल्दी से आंसर करिएगा। तो इसका दोस्तों सी नंबर ऑप्शन है मीराबाई। आप सभी लोग कंफ्यूज हो गए होंगे, गलत कर दिया होगा, लेकिन जो सबसे सही आंसर है वो D number option, C number option सही हो जाएगा। मीराबाई की फोटो जो है सबसे पहले डाक टिकट पर दिखाई दी, सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। बढ़ते हैं नाइन नंबर क्वेश्चन पर, देखिए जल्दी से क्या दिया गया है। संविधान की प्रस्तावना में प्रयुक्त शब्द सेक्युलर का अर्थ क्या है? सेक्युलर शब्द का अर्थ क्या? आपने राजनीति में भी इस शब्द का बहुत ही ज़्यादा इस्तेमाल होते हुए सुना होगा, लेकिन इसका अर्थ क्या होता है? सभी नागरिकों को धर्म और उपासना की स्वतंत्रता है, एकेश्वरवाद, बहुदेववाद या फिर सभी धर्मों की अस्वीकृति। सेक्युलर शब्द का सही अर्थ क्या होता है, जल्दी से बताइएगा। तो आपको सीधे सीधे दिख रहा होगा, तीनों तो गलत दिख रहे हैं, ए नंबर ऑप्शन ही एक सही दिख रहा है कि सभी नागरिकों को धर्म और उपासना का अधिकार है और इसकी स्वतंत्रता भी है, आप इस पर कोई भी किसी प्रकार की रोक टोक नहीं लगा सकते। ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला टेन नंबर क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में किस अधिनियम के ढांचे को स्वीकार किया था? भारतीय संविधान में किस अधिनियम के ढांचे को स्वीकार किया गया था? भारत शासन अधिनियम 1905, ईस्ट इंडिया कमीशन दो उन्नीस सौ पाँच, भारत शासन अधिनियम 1942 या फिर भारत शासन अधिनियम 1935। टेन नंबर क्वेश्चन है और इसका आपका देखिए डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। तो दोस्तों टेन नंबर क्वेश्चन का आपका डी ऑप्शन दिया गया, भारत शासन अधिनियम 1935, इसके आधार पर भारतीय संविधान का निर्माण किया गया। मेन ढांचा जो स्वीकार किया गया वो 1935 वाला किया गया। आगे बढ़ते हैं इलेवन नंबर क्वेश्चन पर, राज्यसभा में होते हैं तो इनमें कुल सदस्यों की संख्या और कितने सदस्य मनोनीत किए जाते हैं। तो देखिए अगर आपको कुल सदस्यों की संख्या नहीं मालूम है तो कोई बात नहीं, लेकिन आपको आधा क्वेश्चन तो मालूम होगा। इसमें दिया गया 20 सदस्यों को राष्ट्रपति मनोनीत करता है, इसमें 18 दिया गया, इसमें 12 और इसमें 212। तो आपको बहुत अच्छे से रटाया था, याद कराया था, बिल्कुल अलग से ये पूरा चैप्टर पढ़ाया था राज्यसभा वाला। और इसमें आपको बताया था कि 250 सदस्य होते हैं, जिसमें कि 12 सदस्य जो होता है वो राष्ट्रपति स्वयं मनोनीत करते हैं अलग-अलग क्षेत्रों से आने वाले 12 सदस्यों को। फिर वो संगीत हो गया, खेल हो गया, अन्य प्रमुख क्षेत्र जो होते हैं, समाज सेवा हो गया, सभी क्षेत्र इसके अंतर्गत आते हैं। तो सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। आगे ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में निम्नलिखित पदों में कौन सा क्रम सही है? तो भारतीय संविधान में इनमें से कौन सा क्रम सही है? भारत के मुख्य न्यायाधीश, मुख्य चुनाव आयुक्त, राज्यों के मुख्यमंत्री और अंत में आता है राज्यों के राज्यपाल। ये या फिर चारों ऑप्शन देखेगा कौन सा ऑप्शन बिल्कुल सही दिया गया, इसमें कि सही क्रम दिया गया पदों के आधार पर जो कि भारतीय संविधान में बताए गए हैं। ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन है और इसका आपका बी नंबर ऑप्शन है। देखिए राज्यों के राज्यपाल, फिर भारत के मुख्य न्यायाधीश, राज्यों के मुख्यमंत्री और मुख्य चुनाव आयुक्त, ये सही क्रम है। बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा, याद कर लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं थर्टी नंबर क्वेश्चन पर, बहुत इंपॉर्टेंट लेटेस्ट क्वेश्चन है आपका। हाल ही में केंद्र सरकार द्वारा देश में इलेक्ट्रिक वाहनों के विनिर्माण एवं उनमें तेजी से इस्तेमाल को बढ़ावा देने के लिए किस योजना के दूसरे चरण को मंजूरी दी गई? Change India, fame India, right India या फिर ग्रीन इंडिया। तो किसके अंतर्गत जो इलेक्ट्रिक वाहन है उनको बढ़ावा दिया गया और उनके लिए जो योजना चलाई जा रही है उसका सेकंड चरण जो है सेकेंड स्टेज को लॉन्च कर दिया गया। तो दोस्तों थर्टी नंबर क्वेश्चन और इसका आपका बी नंबर ऑप्शन है फेम इंडिया, यही वाला ऑप्शन सही हो जाएगा थर्टी नंबर क्वेश्चन का। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। हाल ही में केंद्र केंद्रीय मंत्रिमंडल ने एकीकृत बायो एथेनॉल परियोजनाओं को बढ़ावा देने के लिए किस योजना को मंजूरी दी? प्रधानमंत्री जीवन योजना, प्रधानमंत्री बायोफ्यूल योजना, प्रधानमंत्री स्वच्छ ईंधन योजना या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो दोस्तों फोर्टीन नंबर क्वेश्चन का आप लोग देखिए जल्दी से। ए नंबर ऑप्शन है प्रधानमंत्री जीवन योजना, इसको बढ़ावा दिया और इस योजना के अंतर्गत जो एकीकृत बायो इथेनॉल परियोजनाएं थी उन्हें आगे लाया गया। फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन है, भारत में उदार औद्योगिक नीति किस वर्ष अपनाई गई? उदार औद्योगिक नीति कब अपनाई गई? उन्नीस सौ अड़तालीस में, छप्पन में, पचासी में या फिर इक्यानवे में? जल्दी से बताइएगा। फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन का आपका ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। उन्नीस सौ अड़तालीस में उदार औद्योगिक नीति अपनाई गई ताकि उद्योगों को बढ़ावा दिया जा सके और देश में किसी भी प्रकार की कोई कमी ना हो, क्योंकि तुरंत ही देश आज़ाद हुआ था तो अनेक प्रकार की कई घटनाएँ घटित हो रही थी और उनसे देश जूझ रहा था, जिसकी वजह से इस प्रकार की नीतियों का प्रयोग किया गया। तो दोस्तों ये बहुत ही इंपॉर्टेंट आपके पर्यावरण अध्ययन और नागरिक शास्त्र समा संविधान के क्वेश्चंस हैं, अच्छे से याद करिएगा एक एक क्वेश्चन को। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आप लोगों ने पुरानी क्लासेस ना देखी हो तो लिंक नीचे दिया गया, शाम को पाँच बजे लाइव क्लास से भी जरूर जुड़िएगा, जिसमें कि हम लोग कवर करेंगे आज बाल विकास के बहुत ही इंपॉर्टेंट सिलेक्टेड क्वेश्चंस को, जरूर देखिएगा। अगला क्वेश्चन है, विश्व बैंक का मुख्यालय स्थित है। विश्व बैंक का मुख्यालय कहाँ है? मनीला में, वॉशिंगटन डीसी में, न्यूयॉर्क में या फिर जेनेवा में। बहुत बार आपको पढ़ाया है, याद होगा आप लोगों को। वर्ल्ड बैंक जो है इसका मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? इसका आपका बी नंबर ऑप्शन है, वॉशिंगटन डीसी में इसका मुख्यालय स्थित है। अगला, प्राचीन श्रावस्ती का नगर विन्यास किस आकृति का बना है? वृत्ताकार, अर्धचंद्राकार, त्रिभुजाकार या फिर आयताकार। सेवनटीन नंबर क्वेश्चन है और इसका आप लोग देखिए बी नंबर ऑप्शन अर्धचंद्राकार बना हुआ है। अगला क्वेश्चन है, मनुस्मृति मुख्यतः संबंधित है समाज व्यवस्था से, कानून व्यवस्था से, अर्थशास्त्र से या फिर राज्य कार्य पद्धति से। तो दोस्तों 18 नंबर क्वेश्चन का आपका ए क्वेश्चन है, समाज व्यवस्था से। जो समाज में रहन सहन की लोगों की व्यवस्था है वो मनुस्मृति के अंतर्गत है, मनुस्मृति से संबंधित है। ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। 19 नंबर क्वेश्चन है, केंद्रीय खाद्य प्रौद्योगिकी एवं अनुसंधान संस्थान सी एफ टी आर आई कहाँ स्थित है? इसका मुख्यालय कहाँ पर है? चेन्नई में, मैसूर में, हैदराबाद में या फिर बेंगलुरु में। 19 नंबर क्वेश्चन है और इसका देखिए कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, बी नंबर ऑप्शन मैसूर में स्थित है। केंद्रीय खाद्य प्रौद्योगिकी एवं अनुसंधान संस्थान, बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अब आज का अंतिम क्वेश्चन है 20 नंबर क्वेश्चन। देखिए और बताइए आज के इन छोटे-छोटे 20 क्वेश्चंस में से कितने क्वेश्चन आपके सही हुए हैं और उम्मीद करते हैं आपको सभी क्वेश्चन पूरी व्याख्या के साथ समझ में आ गए होंगे। अब पुरानी क्लासेस को देखिएगा और बाल विकास की एक बुक, एक बुक में आपके 1600 क्वेश्चंस, दोनों बुक्स मार्केट में आ चुकी हैं और आप लोग मार्केट से भी ऑर्डर कर सकते हैं या आप लोग डायरेक्टली जा कर के अमेज़ोन पर या फ्लिपकार्ट पर ऑर्डर कर सकते हैं, लिंक नीचे दिए गए हैं। सिटी ऑफ जॉय पुस्तक के लेखक कौन है? डोमिनिक लेपियर, अमिताभ घोष, झुम्पा लाहिड़ी या फिर विक्रम सेठ? जल्दी से बताइएगा। ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन और आज का अंतिम क्वेश्चन है, इसका ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। डोमिनिक लेपियर जो हैं ये सिटी ऑफ जॉय पुस्तक के लेखक हैं, ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। ये आज के सभी ट्वेंटी क्वेश्चंस कंप्लीट हो गए। उम्मीद करते हैं आपको क्वेश्चंस पसंद आए होंगे। अगर क्लास अच्छी लगी हो तो शाम को पाँच बजे लाइव क्लास से ज़रूर जुड़िएगा। आज काफ़ी दिन बाद लाइव क्लास स्टार्ट हो रही है, तो अच्छे से तैयारी में लग जाइएगा। सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं, ऑल द बेस्ट, तैयारी करते रहिए। अगर कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। थैंक यू दोस्तों।